अमेचे का गाइड लाइन आया है और बिहार सरकार का लगबग जो आकरा था जो बिहार के प्रवासी मल्दूर जो जो बिहार से बाहर रहें, वो जो सरकारी आंकरा जो बिहार सरकार का है वो लगबग 25 लाग का है. अब MHA की गाइडलाइन के बाद जो भी टूरिस्ट हों, माइगरेंट हों, या जो लेबर्स हों, बाहर या जो स्टूडेंस जो फशेवे हैं, अब वहां की सरकार जो हैं वापस लाने का काम कर सकती है. मेरा यही मांग है नितीश कुमार जी से, बिहार सरकार से, कि जो 25 लाग जो आंकरा जो आपने सरकार ने जो देने का काम किया है, हाला कि यह हो सकता है कि लगबग 40 लाग लोग भी हों, जो बाहर फशेवे हों, तो आप कोई बहाना नहीं चलेगा, आप कोई नियमों का हवा मेरा नहीं चलेगा, मैं यही मांग करूंगा कि नितीश कुमार जी सभी लोगों को अव विलम तुरंद वापस बिहार लाएं, सुनिश्चित करें और जल्द से जल्द लाने का काम करें, और लाने के बाद चाहे वो कश्मीर से कन्या कुमारी तक जहां भी बिहार के लोग उनको लाने का काम करें, अब मैं यही चाहूंगा कि ला करके कहीं उठा करके फेकना दिया जाए policing इधर उधर रखना दिया जाए, बल्कि उनके लिए proper infrastructure, health related, करोना टेस्टिंग से ले करके, door to door से लेकर के पूरी infrastructure जो है वो develop करने का सरकार काम करे और ये सरकार को सुनिशित करना पड़ेगा और लगतार हम विपक्ष की लोगों की ये मांग रही है और लगतार संघर्ष हम लोगों ने किया है ताकि बिहार से जो फसे जिते भी migrant है जो फसेवे मजदूर है या चात चात्रा है वो बिहार आ सके उनका पूरा कॉरेंटाइन का विवस्ता होना चाहिए दवा की विवस्ता होनी चाहिए और एक अच्छा infrastructure डेवलप होना चाहिए ताकि उनकी टेस्टिंग हो सके और वो जो है पूरी तरीकी से स्वस्त हो यह हमारी मांग है बिहार सरकार से